Stock market के ऊपर अगर आपको कंप्लीट नॉलेज चाहिए, वेल, जब लोग नए होते हैं Stock Market के बारे में सुनते हैं तो उन्हें यही नहीं पता होता है Stock Market काम कैसे करती है, लोग पैसा कैसे कमा रहे हैं, आप कैसे पैसा कमा सकते हो। बहुत सारे आपके मन में सवाल हो सकते हैं, नए लोगों के मन में होते हैं। हमारा ये प्रयास है कि आपके उन सवालों के जवाब आपको मिल जाएं, जितने भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम स्टेप बाय स्टेप आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करेंगे। एंड खासकर अगर आप नए हैं तो आज इस वीडियो से आपको कंप्लीट नॉलेज मिलने वाली है, आपके सारे बेसिक्स क्लियर होने वाले हैं Stock Market के ऊपर। तो Stock Market कैसे काम करती है से लेकर लोग पैसे कैसे कमा रहे हैं, आप कैसे कमा सकते हो, you will learn about everything. So आप स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये समझना है कि Stock Market है क्या। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप पेन और पेपर लेकर बैठोगे तो बहुत अच्छा रहेगा, आपको सारे कंसेप्ट क्लियर होते चले जाएंगे। दूसरी चीज़, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें ये नॉलेज चाहिए जो आपको आज मिलने वाली है, तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। अब शुरू करते हैं। जब हमने बात करी Stock Market की, तो Stock Market से पहले ये समझ लेते हैं भैया स्टॉक का मतलब क्या है, ये जो स्टॉक लिखा है इसका मतलब क्या है, व्हाट इज दिस स्टॉक। मैं एग्जाम्पल्स ऐसे लूंगा कि एक सिक्स क्लास के बच्चे को भी समझ आ जाए। तो मान के चलते हैं आपने, आप खाना बहुत अच्छा बनाते हो और आपने एक छोटा सा रेस्टोरेंट शुरू किया जहां पर आप बर्गर्स देते हो लोगों को, और आपने एक बर्गर लॉन्च किया सिर्फ बीस रुपए का। ये बीस रुपए का बर्गर आपका काफी बिकना शुरू हो जाता है और आपका जो रेस्टोरेंट है वो बहुत छोटा सा होता है, तो आपको लगता है कि आपको इसे बड़ा करने की जरूरत है। आपका जब एक बर्गर बहुत अच्छा बिक रहा है तो आप अगर इसे एक्सपैंड करोगे तो आपको बहुत फायदा होगा, और आपको प्लानिंग के लिए, डिस्कशंस के लिए कुछ लोगों की भी जरूरत है। तो आप अपने साथ तीन पार्टनर्स को और इन्वॉल्व कर लेते हो। टोटल चार लोगों की अब टीम हो गई, और चार लोग मिलकर आप सोचते हैं कि एक छोटा सा दुकान थी तो अब हम भी पैसा लगा के, हम भी अपनी प्लानिंग करके इसे बड़ा कर देते हैं, एक बड़ा रेस्टोरेंट खोल देते हैं। तो अब आप और आपके तीन पार्टनर्स, मतलब चार लोग मिलके एक बड़ा रेस्टोरेंट खोल रहे हैं। अब यहां पे तो आप अकेले काम कर रहे थे, बट अब चार लोग मिल गए हैं तो आप एक कंपनी फॉर्म कर लेते हैं, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनवा देते हैं। और ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी अब दबा के मुनाफा कमा रही है। आपके बर्गर्स बिक रहे हैं, आपने मेन्यू में और भी चीजें ऐड कर दी, और आप एग्जाम्पल के तौर पे एक अपने रेस्टोरेंट से एक लाख रुपए का प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं। आपको अब ऐसा लगता है यार एक लाख रुपए का प्रॉफिट आ रहा है, कल का एक का दो हो जाएगा। बट अगर हमने ज्यादा रेस्टोरेंट्स खोल दिए, मान लेते हैं दस रेस्टोरेंट खोल दिए, तो एक लाख का सीधा दस लाख रुपए आएगा, हमारे बर्गर्स बहुत अच्छे बिक रहे हैं। तो अब अगर आपको दस रेस्टोरेंट्स खोलने हैं तो आपको ऐसा फील होता है भैया हमारे पास इतने पैसे तो है नहीं। अब आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए होती है फंडिंग।
अब आप अपना business का प्लान लेके अलग अलग इन्वेस्टर्स के पास जाते हैं, आप एंजल इन्वेस्टर्स के पास जाते हैं, आप वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म्स के पास जाते हैं। अब मान लेते हैं कोई वीसी फर्म या कोई एंजल इन्वेस्टर एग्री हो जाता है आपके business में एग्जाम्पल के तौर पे एक करोड़ रुपए लगाने के लिए, और एक करोड़ रुपए अगर वो आज लगा रहा है तो आपको उसके बदले में कुछ देना पड़ेगा ना उसे। तो आप क्या दोगे? आप अपनी कंपनी के शेयर्स दोगे उसे। तो यहां से जो आप ये शेयर्स दे रहे हो, अभी याद रखना हमने यहां से इस business को शुरू किया है, इस कंपनी के शेयर्स यहाँ पे आपको समझ आ रहा है पच्चीस परसेंट आप सबके पास थे, और यहाँ पे हम उस इंसान को टेन परसेंट शेयर्स दे रहे हैं एक करोड़ के बदले में। तो आप ये बताइए सबसे पहले, अगर दस परसेंट शेयर्स के लिए आपको एक करोड़ रुपए मिल रहा है तो आपकी कंपनी की वैल्यूएशन कितनी हो गई अभी फिलहाल? बड़ा इजी है, अगर टेन परसेंट की वैल्यू एक करोड़ है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हो गई दस करोड़। आपकी कंपनी अब दस करोड़ की वैल्यूएशन रखती है। बहुत लेमैन टर्म्स में आप वैल्यूएशन निकाल रहे हो। वैल्यूएशन निकालने के बहुत सारे तरीके हैं। तो हमने अभी एक बड़े लेमैन टर्म में दस करोड़ की वैल्यूएशन निकाल दी आपके इस रेस्टोरेंट business की। अब आप दस ब्रांचेस खोल देते हो, आपकी दसों ब्रांचेस से आपको पैसा आ रहा है, आपको मुनाफा आ रहा है। अब आप दस लाख रुपए महीने का प्रॉफिट जनरेट कर रहे हो। अब आपको लगता है कि हमें और एक्सपैंड करना चाहिए, अब हमारे पूरे इंडिया के अंदर रेस्टोरेंट्स होने चाहिए, और आप प्लान करते हो कि कम से कम हम सौ ब्रांचेस अपनी खोलेंगे। अब सौ ब्रांचेस खोलने के लिए आपको अगेन लगता है भैया इतना पैसा तो नहीं है कंपनी के पास, तो आप और आपके फ्रेंड्स मिलके और पार्टनर्स मिलके जो भी थे वो डिसाइड करते हैं, जो कंपनी के डायरेक्टर्स बन गए थे और शेयर होल्डर्स, जो जिसने इन्वेस्टमेंट करी थी वो शेयर होल्डर है, आप डिसाइड करते हो कि अब हम कंपनी को पब्लिक लेकर जाएंगे। पब्लिक लेकर जाने का मतलब क्या है, कोई भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी पब्लिक से पैसा नहीं ले सकती जब तक वो पब्लिक नहीं बनती। और पब्लिक बनने के कई सारे नॉर्म्स होते हैं, वो सारे फॉलो करने के बाद आप कंपनी को पब्लिक लेके जाते हो। इसका मतलब क्या है, आप कंपनी को लिस्ट कराने वाले हो। अब ये लिस्ट कराने का मतलब क्या, आपको पैसा चाहिए पब्लिक से, तो आप पब्लिक को क्या दोगे बदले में? यस एग्जैक्टली, आप शेयर्स दोगे कंपनी को। अब जब हम शेयर्स देते हैं फर्स्ट टाइम पब्लिक को, फर्स्ट टाइम जब हम शेयर देते हैं, मतलब इनिशियल लेवल पे जब हम पब्लिक को शेयर्स देते हैं तो इसे हम बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, ipo. जैसे अभी जोमैटो का ipo आया था, अभी एलआईसी का ipo आने वाला है। जब हम फर्स्ट टाइम अपने शेयर्स पब्लिक को देते हैं इसे हम ipo बोलते हैं। अब आप ipo लाने के लिए लिस्ट कराते हो अपनी कंपनी को एक्सचेंज के ऊपर। एक्सचेंज, अब ये एक्सचेंज की वैल्यू क्या आपको अभी समझ आ जाएगा। एक्सचेंज पे लिस्ट कराते हो। ये एक्सचेंज इंडिया के अंदर हमारे पास दो एक्सचेंज हैं, एक है एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, दूसरा है बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। जब आपकी कंपनी एनएसई या फिर बीएसई या फिर दोनों पर लिस्ट हो जाती है तो उसके बाद लोग आपकी कंपनी के शेयर्स खरीद सकते हैं। फर्स्ट टाइम जब खरीदेंगे वो हो गया ipo. उसके बाद क्या होता है इसे भी समझ लेते हैं, स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहे हैं और आप देखना स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको कितनी सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो ipo जब आता है तो कंपनी अपनी कंपनी के शेयर्स तीन कैटेगरी में निकालती है। कैटेगरी वाइज समझिए। पहली कैटेगरी होती है रिटेल, मतलब आम जनता जो दो लाख से कम का फंड इन्वेस्ट करेगी, मतलब जो दो लाख से कम की कैपिटल इन्वेस्ट कर सकते हैं वो रिटेलर्स की कैटेगरी में आते हैं। ये फर्स्ट कैटेगरी है ipo के अंदर, अलॉटमेंट के अंदर। दूसरी कैटेगरी होती है एच एन आईज की, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स, और इसके बाद आ जाते हैं इंस्टीट्यूशंस। एग्जाम्पल के तौर पे एल आई सी कहता है कि भैया मैं इन्वेस्ट करूंगा, तो सोचो हजारों करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर सकता है वो, तो वो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की कैटेगरी में आ जाएगा। अब यहाँ पे ipo समझ आ गया आपको। अब जब ipo हो गया, कंपनी ने शेयर्स अपना जितना भी परसेंटेज सोचा कि हम इतना, इतने करोड़ का ipo लेकर आ रहे हैं, इतने हज़ार करोड़ का ipo लेकर आ रहे हैं, तो वो जो भी अगर ipo लॉन्च कर देते हैं, वो शेयर्स जब पब्लिक के पास आ जाते हैं, अब यहां से गेम चेंज हो जाता है। ये गेम क्या चेंज हो जाता है, जैसी पब्लिक के हाथ में शेयर्स आ जाते हैं। अब यहां पे ipo में राहुल ने शेयर खरीद लिए, राहुल को अलॉटमेंट मिल गई, राहुल के पास शेयर्स आ गए। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं जोमैटो का जब ipo निकला तो राहुल को जोमैटो का ipo मिल गया। अब राहुल क्या चाहता है, राहुल कहता है यार मैं तो भैया प्रॉफिट लेके निकलना चाहता हूं। मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, राहुल ने शेयर खरीदा था सौ रुपए पे और अब शेयर का प्राइस हो गया दो सौ रुपए। और भी लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं तो डिमांड एंड सप्लाई आपको समझ आ रहा है, और कंपनी भी ग्रो कर रही है, तो सौ से दो सौ रुपए का शेयर हो गया। तो जब अब ये शेयर को बेचना चाहता है तो इसे कहाँ जाना पड़ेगा? अब आपको एक्सचेंज की इंपॉर्टेंस समझ आ रही है कि भैया एक्सचेंज पर जाके आप शेयर्स को खरीद और बेच सकते हो एनएसई और बीएसई के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल अगर आप रिलायंस का शेयर देखेंगे, आप अपने डीमैट अकाउंट में जाइए, आप रिलायंस लिखिए, आपको दिखेगा रिलायंस एनएसई के ऊपर और बीएसई के ऊपर लिस्टेड है। अब आप एनएसई के ऊपर अगर रिलायंस को खरीदना चाहते हैं आप खरीद सकते हैं। आपके पास अगर रिलायंस का शेयर है तो आप उसे बेच सकते हैं, नहीं भी है तब भी बेच सकते हैं, नहीं भी है तब भी कैसे बेच सकते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, वीडियो को एंड तक देखिए, you will get to learn a lot of things today. तो ये समझ आ गया कि राहुल जो है जब सौ रुपए का शेयर मान लो दो सौ का हो गया, डेढ़ सौ का हो गया, ढाई सौ का हो गया, वो बेचना चाहता है। अब अगर वो बेचना चाहता है तो कोई ना कोई खरीदना भी चाहता होगा। तो अगर कोई खरीदना चाहता है तो बायर्स और सेलर्स को मिलवाने का काम करता है एक्सचेंज। अब इंडिया के अंदर जो एक्सचेंज है उसमें कोई घपले ना हो, वो अच्छी तरीके से परफॉर्म करे, तो उसे कौन देखता है? उसे देखता है SEBI, Securities and Exchange Board of India. तो सेबी की गाइडलाइंस के अंडर ही पूरा Stock Market ऑपरेट कर रहा है। काफी कुछ समझ रहे हैं आप, तो आपको एक्सचेंज समझ आ गया, आपको सेबी के बारे में समझ आ गया। अब यहां तक कि अगर आपको गेम समझ आ गई तो अब हम शुरू करेंगे कि भैया जब स्टॉक्स लिस्ट हो जाते हैं, हर कंपनी स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ के अपने आप को पब्लिक बनाती है, अपने स्टॉक्स को, शेयर्स को पब्लिक लेकर जाती है। उसके बाद पब्लिक के हाथ में क्या-क्या आ जाता है? एक तो डिमांड एंड सप्लाई पब्लिक के हाथ में आ जाता है।
शेयर्स के प्राइस ऊपर और नीचे बढ़ रहे हैं, आपको दिख रहा है, तो ऊपर जा रहे हैं नीचे जा रहे हैं, उसमें एक फैक्टर डिमांड एंड सप्लाई है, दूसरा कंपनी की ही परफॉर्मेंस है। अगर कंपनी प्रॉफिट जनरेट करती रहेगी, अपने आप को कैश rich बनाती रहेगी, एसेट्स एक्यूमुलेट करती रहेगी, कंपनी की अपनी वैल्यूएशंस बढ़ेंगी, शेयर के प्राइस ऊपर जाएंगे तो कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी, तो ओवरऑल कंपनी ने ऊपर ही जाना। और डिमांड एंड सप्लाई है, और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं। न्यूज़ एक बहुत बड़ा फैक्टर्स है, मार्केट सेंटिमेंट्स फैक्टर्स हैं। और डिमांड एंड सप्लाई के अंदर एक चीज़ को समझिए, अगर बहुत ज़्यादा कोई आके किसी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दे तो भी शेयर का प्राइस ऊपर चला जाता है, और अगर किसी के पास बहुत ज़्यादा सप्लाई पड़ी हुई है और वो मार्केट में निकाल दे उसे तो शेयर का प्राइस गिर भी सकता है। तो ये सब चलता रहता है। अब यहाँ पे डिमांड सप्लाई है, परफॉर्मेंस है, न्यूज़ है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर कंपनी की परफॉर्मेंस एंड ग्रोथ डिपेंड कर रही है, शेयर्स के प्राइस ऊपर नीचे जा रहे हैं। बट अब इतने सारे शेयर्स हैं share market में, 5000 से ज़्यादा शेयर्स आपको मिल जाएंगे, तो 5000 से ज़्यादा शेयर्स आप खरीद सकते हो, बेच सकते हो। बात यह है कैसे पता लगेगा कि share market ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, क्या 5000 शेयर्स को देखना पड़ेगा? अब अगर आप 5000 शेयर्स को नहीं देख सकते तो आपको क्या करना होता है, आप सिंपल इंडेक्स को देख सकते हो। अब ये इंडेक्स क्या होता है? अब आपने नाम सुना होगा सेंसेक्स, आपने नाम सुना होगा निफ्टी। अब ये निफ्टी एंड सेंसेक्स क्या है? वेल, हमने इसके ऊपर वीडियो बनाई हुई है, आई बटन पे लिंक है, आप जाके देख सकते हो। मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। तो जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर टॉप थर्टी कंपनीज लिस्टेड है, उनका अगर आप ये देखना चाहते हो कि वो टॉप थर्टी कंपनीज कैसे परफॉर्म कर रही हैं, आप सेंसेक्स को देख सकते हो। और इंडिया के टॉप फिफ्टी कंपनीज जो है एनएसई के ऊपर लिस्टेड है, वो ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, आपको इंडेक्स बता देता है। अब इन कंपनीज की वेटेज इतनी ज़्यादा है कि पूरी मार्केट एक तरफ और जो इंडेक्स के अंदर कंपनीज आ रही हैं, यहाँ पे तीस कंपनीज आ रही हैं, यहाँ पे पचास कंपनीज आ रही हैं एक तरफ। डिटेल में जानना है आई बटन पे लिंक है, आप जाके वीडियो देख सकते हैं। तो अब आपको इंडेक्स के बारे में भी समझ आ गया। सिमिलरली जब आपको ये देखना है बैंक्स कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, तो आप बैंक निफ्टी देख सकते हैं। सिमिलरली अगर आपको ये देखना है अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर भी आप चेक कर सकते हो, अलग-अलग इंडेक्सेस बने हुए हैं। सो आप इंडेक्स को देख के ये देख सकते हो कि सेक्टर ने कैसा परफॉर्म किया। तो ये इंडेक्स की इंपॉर्टेंस है। तो I hope आपको इंडेक्स का कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। अब हम बढ़ते हैं इस चीज़ के ऊपर कि लोग पैसा कैसे कमाते हैं यार। हम कहते हैं Stock Market ने करोड़पति बना दिया लोगों को, करोड़ों रुपए कमा लिए लोगों ने, लोग रोज trading करके भी पैसा कमा रहे हैं, ये सब कैसे होता है? चलो अब स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं। जब आप profits कमाने की बात कर रहे हो तो ये profits कैसे आएंगे, अब इसका गेम समझते हैं। सबसे पहला तो तरीका बड़ा सिंपल सा तरीका है जिसे हम इन्वेस्टमेंट भी बोलते हैं। अब इन्वेस्टमेंट मैं क्यों बोल रहा हूं इसे समझिए।
आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि मैंने बोला कंप्लीट आपको नॉलेज मिलने वाली है, तो हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। I will just show you कि किस तरीके से चीज़ें काम करती हैं। अब मैं यहाँ पे अपने डीमैट अकाउंट को लॉगिन कर लेता हूँ। मैं आपके सामने यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि इन्वेस्टमेंट किस तरीके से शुरू होगी आपकी। Alright, just wait for a while, done. तो अब जब आप अपने डीमैट अकाउंट पे जाएंगे, यहाँ पे हम Upstox की न्यू एप्लीकेशन पर आ गए हैं। मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी ऑन कर देता हूँ जिससे आपके लिए चीज़ों को समझना बहुत आसान हो जाएगा। नाउ आप जब अपने डीमैट अकाउंट पे जाएंगे, आप simply what you gonna do, you can search about the companies. मैं एग्जांपल रिलायंस का ही देता हूँ। हम यहाँ पर रिलायंस पर आ जाते हैं। मैं यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हैं रिलायंस एनएसई के ऊपर जो लिस्टेड है, आप उस पर क्लिक कर देते हैं एंड आप देखते हैं यहाँ पे जो उसका प्राइस आ रहा है आपको क्लियर दिख रहा है। अगर आप यहाँ पर बाय करते हैं, आप कितनी क्वांटिटी बाय करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जब हम डिलीवरी में खरीद रहे हैं तो डिलीवरी को ही इन्वेस्टमेंट कहते हैं। अगर मैं यहाँ पे intraday क्लिक, क्लिक कर दूंगा तो intraday is a very different thing. तो हम डिलीवरी में खरीद रहे हैं, मान लेते हैं सौ शेयर्स खरीद रहे हैं, तो आपने आज सौ शेयर्स खरीदे, किस प्राइस पर खरीदने हैं? अगर मार्केट में जो प्राइस चल रहा है उस प्राइस पर खरीदने हैं तो वो मार्केट पे होता है। अगर आप चाहते हैं नहीं मैं अभी मार्केट पे नहीं खरीदना चाहता, जब छब्बीस सौ रुपये का रेट आएगा मैं तब खरीदूंगा, तो आप छब्बीस सौ रुपये के जब आप रेट पर खरीद रहे हैं तो ये क्या हो गया, ये लिमिट ऑर्डर प्लेस हो गया। सिमिलरली अब जब यहाँ पे रिव्यू करके आप स्वाइप टू बाय करेंगे तो आपका ऑर्डर लग जाएगा। अब ये लिमिट ऑर्डर है क्योंकि जब छब्बीस सौ रुपये का रेट आएगा आपको ये मिल जाएगा। अब मैंने आपको ये क्यों बताया है, ये आपको जो आपने शेयर्स अभी खरीदे, बड़ा सिंपल सा तरीका आपने समझ लिया कि शेयर्स कैसे खरीदने हैं। ये आज आपने शेयर्स खरीदे और इन्वेस्टमेंट हम कब बोलते हैं, जब हम किसी शेयर को खरीद के लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं, तो इन्वेस्टमेंट हमेशा लॉन्ग टर्म होती है। आपने मान लो आज एक शेयर खरीदा और आप उसे खरीद के एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए भूल गए। आप जब पाँच साल के बाद वो प्रॉफिट कमाना चाहते हो, बुक करते हो और आप देखते हो भैया आज तो मैंने छब्बीस सौ का खरीदा, बट पाँच साल के बाद ये शेयर दस हज़ार रुपये का हो गया। तो आज मान लो आपने दस शेयर खरीदे छब्बीस हज़ार के, बट तब आप दस शेयर बेचते हो एक लाख रुपए के, तो वो आपको जो बीच में मिला ये आपको प्रॉफिट हो गया। अब मैंने दस शेयर्स का एग्जाम्पल लिया, अलग अलग कंपनी के शेयर प्राइसेस अलग अलग हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आज वोडाफोन आइडिया का शेयर देखोगे आपको वो एक तरीके से पेनी स्टॉक लग रहा है, आप बहुत सारे शेयर्स खरीद सकते हो। कल को वो शेयर मान लो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ये लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप प्लान कर रहे हो तो वो आपकी एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कंसीडर होगी, that will give you profits. तो एक तरीका तो हो गया इन्वेस्टमेंट से कमाने का। अब इन्वेस्टमेंट से ज़्यादातर लोग नहीं कमाना चाहते, मैं रिपीट कर रहा हूँ, ज़्यादातर लोग इन्वेस्टमेंट करके नहीं कमाना चाहते, वो ट्रेड करके कमाना चाहते हैं, trading चाहते हैं। अब trading का मतलब क्या है भैया, मैं नहीं रुकना चाहता एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल, मैं नहीं रुकना चाहता। मैं तो चाहता हूँ कि शॉर्ट टर्म में, एक महीने में, एक हफ्ते में, एक दिन में एक मिनट में मेरे को प्रॉफिट हो जाए। एक मिनट में प्रॉफिट हो सकता है क्या Stock Market से? अभी मैं आपको वो बताऊंगा कि एक मिनट वाला, पाँच मिनट वाला, दस मिनट वाला या एक दिन वाला लोग क्या ट्रेड कर रहे हैं, ये होता क्या है, क्योंकि एक ही वीडियो में सबको समझाना है आपको, तो आपको अब मेरे साथ बनना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ रहे हैं। तो Investment का गेम तो आपको समझ आ गया भैया, चाहे रिलायंस हो, आईटीसी हो, टाटा मोटर्स हो, ब्रिटानिया हो, नेस्ले हो, जिस कंपनी में आप इंटरेस्टेड हो आप उसके शेयर्स खरीद के रख रहे हो और कल को शेयर्स बढ़ रहे हैं, आपको प्रॉफिट हो रहा है। अब हम जब trading की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे अलग अलग चीज़ें हैं, वो आपको समझनी है। एक होता है swing trading. अब ये swing trading क्या होता है, जस्ट टेल you, मैं आपको एक एक करके ये सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। दूसरा आपके पास ऑप्शन क्या है, intraday trading. तो आप intraday करके पैसा कमा सकते हो, आपने नाम सुना होगा अगर आप नए हो तो, अगर आप करते भी हो गए हो सकता है intraday, तो you already know what it is. अगर नहीं पता तो मैं आपको भी बताने वाला हूँ। इसके अलावा लोग कैसे पैसा कमाते हैं, फ्यूचर trading करके। अब ये फ्यूचर trading क्या होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। आपने सुना होगा futures and options, तो फ्यूचर्स क्या होते हैं you will just get to know. फिर आ जाती है option trading. जब लोग बात करते हैं ना कि सेकंड्स मिनट्स के अंदर वो प्रॉफिट कमा रहे हैं, कुछ घंटे लगा के उन्होंने बहुत मोटा प्रॉफिट कमा लिया, तो वो क्या है, अभी हम बात करेंगे option trading. सो ये trading के टाइप्स हैं यहाँ पे। swing trading क्या है, अब हम स्टेप बाय स्टेप शुरू कर रहे हैं। What is this swing trading? आपने आज रिलायंस का शेयर खरीदा और आपने उसे एक हफ्ते के बाद बेच दिया। अब आपको ये क्वेश्चन है कि आपको कैसे पता कि भैया एक हफ्ते के बाद शेयर प्राइस बढ़ेगा घटेगा। So I will just tell you, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सो swing trading का मतलब क्या हो गया कि भैया आज मैंने शेयर्स को एक ड्यूरेशन के लिए, it could be one week, it could be one month, it could be three months, मैंने तीन महीने के लिए उस शेयर को होल्ड किया, शेयर का प्राइस बढ़ गया, मैंने उसे बेच दिया। एग्जाम्पल के तौर पे पिछले महीने वोडाफोन का शेयर प्राइस एग्जाम्पल छः रुपये था, इस महीने वो बारह रुपये पे आ गया। तो किसी ने अगर छः पे खरीदा और बारह पे बेचा, पैसा तो डबल कर लिया। तो पैसा डबल करके उसने सोचा कि भाई मुझे इसे बेचना है, मैं लॉन्ग टर्म का विजन नहीं ले रहा, तो मैंने अगर यहाँ पे एक लाख रुपए डाला और वो दो लाख रुपए हो गया, मेरे लिए बढ़िया है, मैं इसे बेच रहा हूँ। तो इसे हम swing trading कहेंगे। This is known as swing trading. Okay, अब आपने swing trading करी, वेल एंड गुड। एक और ऑप्शन है जिसे आप कर सकते हो, जिसे बोलते हैं intraday trading. अभी तक आप ये सोचिए, आपके पास जितना पैसा था, आपके पास एक लाख रुपए था, तो आपने एक लाख रुपए के हिसाब से शेयर खरीदे, बट आप खरीदना चाहते हो एक लाख रुपए के शेयर्स, बट आपके पास हैं मान लो सिर्फ बीस हजार रुपए, तो क्या होगा? Then what will happen? Then आपको चाहिए होता है मार्जिन।
इन तीनों ही टाइप ऑफ trading में आपको मार्जिन मिल जाता है। You will get margin. आपके पास होते बीस हजार हैं, आपने खरीदे एक लाख के शेयर्स, तो प्रॉफिट अगर होगा तो एक लाख पे होगा, नुकसान अगर होगा तो भी एक लाख पे होगा। तो अगर आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोगों को नुकसान हो जाता है share market में, तो तभी होता है जब वो मार्जिन trading में करते हैं। तो मार्जिन लेते हैं, मार्जिन लेके ट्रेड करते हैं। अगर उन्हें नहीं पता वो क्या कर रहे हैं तो वो ब्लंडर भी कर सकते हैं, पैसे को बर्बाद भी कर सकते हैं। और अगर पता है, अगर उन्हें ट्रेड करना आता है, वो प्रोफेशनल्स बन गए, सीख कर कर रहे हैं, तो वो रोज़ के इतने पैसे कमा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जॉब पे नहीं जाते, कोई और काम नहीं करते। मैं भी बहुत सारे लोगों को ऐसे जानता हूँ जो महीने के लाखों, इनफैक्ट करोड़ों रुपए trading से कमा रहे हैं। और trading से पैसा लिटरली कमाया जा सकता है। बट ये इंडस्ट्री में काफ़ी बार बोला भी जाता है कि इंडस्ट्री में सिर्फ प्रोफेशनल्स ही पैसा कमा रहे हैं, नौसिखिए लोग सिर्फ गंवा रहे हैं। तो अगर मैं आपको भी वार्न कर रहा हूँ, अगर आप नए हो तो सीख के ट्रेड करना, बिना सीखे टिप्स लेके किसी की सुन के अगर आप trading में उतर जाओगे आप नुकसान कर सकते हो। सीख कर ट्रेड करोगे आप कंसिस्टेंट, मैं रिपीट कर रहा हूँ, कंसिस्टेंट profits बना सकते हो। एंड बात यही है, कंसिस्टेंट। एक बार तो प्रॉफिट किसी का भी हो सकता है, फिर तो जुआ खेलने वाली बात हो गई अगर एक बार प्रॉफिट हो रहा है। अगर आपके कंसिस्टेंट profits हो रहे हैं, इसका मतलब है कि now you are learning. And yes, loss होगा, हर किसी का लॉस होता है, बट डिपेंड ये करता है कि आपका कितनी बार लॉस और कितनी बार प्रॉफिट हो रहा है एंड किस रेशियो में हो रहा है। सो नाउ बहुत सारे लोगों के लिए business भी है। तो अब मैं इसे बड़े डीपली आपको समझाने वाला हूं। हम intraday से शुरू करते हैं and then you will get to know what it is. अब मैंने एग्जाम्पल के तौर पर रिलायंस की ही बात करी थी, मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ। I just open the screen recording for you. Okay, मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू कर दी है। ऑलराइट, तो हमने बात करी थी रिलायंस की, मैं रिलायंस पर ही आ जाता हूँ। अब मान लेते हैं आप रिलायंस को जो खरीदना चाहते हैं, आप पूरा पैसा नहीं लगाना चाहते, तो जैसे ही आप intraday पे क्लिक कर दोगे अब गेम बदल जाएगी। अब आपको यहाँ पे मार्जिन मिलने शुरू हो जाएंगे। मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि मान लेते हैं आप खरीदना चाहते हो सौ शेयर्स, तो अब आपको सौ शेयर के लिए पूरा पैसा नहीं चाहिए। अगर आप छब्बीस सौ के हिसाब से शेयर खरीद रहे थे तो दो लाख साठ हज़ार नहीं चाहिए, आपका बावन हज़ार में काम हो रहा है भाई। तो बावन हज़ार में काम हो रहा है आपका, आपको दो लाख साठ हज़ार नहीं चाहिए। तकरीबन तकरीबन पाँच गुना का आपको लेवरेज मिल गया है यहाँ पे। ये जो लेवरेज trading है, मार्जिन है, इसी के पीछे लोग पागल हैं। अब यहाँ पे अगर आप सिर्फ दस की बात करते हैं, अगर आप दस शेयर ले रहे हैं तो आपको सिर्फ बावन सौ रुपये चाहिए और जो प्रॉफिट होगा वो एक्चुअल वैल्यू के हिसाब से होगा। अगर आप दस शेयर खरीदो तो छब्बीस हज़ार के हिसाब से प्रॉफिट लॉस होगा, बट आपका सिर्फ बावन सौ रुपये इन्वॉल्व है यहाँ पे। अब अगर मान लेते हैं छब्बीस सौ से बढ़कर प्राइस सत्ताईस सौ हो जाता है, तो आपको जो पर शेयर सौ रुपये मिल रहा है वो आपको उस हिसाब से ही मिल रहा है।
और अगर घट जाता है तो भी आपका लॉस उसी हिसाब से होता है। तो मार्जिन्स को अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो सीख के कीजिए। अब जैसे ही आप यहाँ पे लिमिट अगर लगाना चाहते हैं, intraday पे भी आप लिमिट लगा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे ट्रिगर प्राइस का भी ऑप्शन है। अब ये ट्रिगर प्राइस क्या होता है? ट्रिगर प्राइस का सिंपल सा मतलब होता है स्टॉप लॉस। आप कितना स्टॉप लॉस लगाना चाहते हो तो स्टॉप लॉस के हिसाब से आपका लॉस ना हो तो यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो आप। उसके बाद आप रिव्यू करेंगे, स्वाइप टू सबमिट करेंगे, आपका ऑर्डर सबमिट हो जाएगा। So this is so simple. अगर आप intraday करना चाहते हैं तो इसमें कुछ मुश्किल नहीं है। बट intraday लोग सिर्फ मार्जिन के लिए नहीं करते, एक और बड़ी चीज़ है जिसके लिए intraday किया जाता है। आई होप वीडियो लंबा हो रहा है बट आप बोर नहीं हो रहे होंगे। I hope you are learning something. अब मैं कहता हूँ जी रिलायंस मैं क्यों खरीदूं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको रिलायंस का, ये ए बी सी कोई भी कंपनी हो सकती है। मैं रिलायंस क्यों खरीदूं? अभी मान लो छब्बीस सौ रुपये रेट चल रहा है, मैं क्यों खरीदूं? मुझे तो लग रहा है कि अब रेट टूटेगा, मुझे तो लग रहा है जी पच्चीस सौ रुपये जाएगा रेट, तो मैं तो इसे खरीदना नहीं चाहता, मैं तो इसे बेचना चाहता हूँ। मैंने वीडियो में आपको पहले बोला था कि मैं आपको तरीका बताऊंगा कि आप बिना खरीदे भी बेच सकते हो। इसे शॉर्ट सेलिंग बोलते हैं, इसे शॉर्ट करना बोलते हैं, एंड intraday में वो पॉसिबल है। वो आपकी इन्वेस्टमेंट जब आप कर रहे हो तो पॉसिबल नहीं है, बट आपके intraday के अंदर ये पॉसिबल है। अगर आप, अगेन मैं आपको दिखा देता हूँ ये चीज़, मैं रिलायंस को खरीदना नहीं चाहता, मैं बेचना चाहता हूँ। So I will just show you how it works. So आपको ये भी जानना ज़रूरी है, I will show you. Alright, so हम वापस पीछे आ जाते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पे रिलायंस है, मैंने जब क्लिक किया तो मैं ज़रूरी नहीं उसे बाय करूँ, I can click on sell also. अब सेल अगर मैं करता हूँ, यहाँ पे intraday मुझे सेलेक्ट करना है तभी ये ऑर्डर प्लेस होगा। अब अगर प्राइस कम जाएगा तो मुझे फ़ायदा होगा, तो ज़रूरी नहीं है कि प्राइस बढ़ेगा तभी मुझे फ़ायदा होगा, अगर ये प्राइस कम जा रहा है तो भी मुझे फ़ायदा होगा। एंड अगेन इस पर भी मैं लिमिट ऑर्डर लगा सकता हूँ, ट्रिगर ऑर्डर, ट्रिगर प्राइस लगा सकता हूँ, and then I can place my order. So यहाँ पे अगर मैं क्वांटिटी मान लीजिए अगेन सौ ले लेता हूँ, सो अगर सौ के हिसाब से देखेंगे अगेन आपको बावन हज़ार रुपये रिक्वायर्ड है। अगर हम दस के हिसाब से देख रहे हैं तो आपको बावन सौ रुपये रिक्वायर्ड है, जैसे अभी आपने बाय में देखा। अब अगर प्राइस गिरेगा तो आपका फायदा होगा। This is intraday trading. अब intraday अगर आपको समझ आ गया, वेल एंड गुड। अब intraday में एक लिमिटेशन है कि एक ही दिन में आपको उस शेयर को खरीद के बेचना है या फिर बेच के खरीदना है। अगर आपने पहले बेच दिया तो उसे खरीदना पड़ेगा, उसके लिए आपके पास टाइम है। अब वो टाइम क्या है, मार्केट आपकी सवा नौ बजे शुरू हो रही है और साढ़े तीन बजे खत्म हो रही है, बट आपके पास साढ़े तीन तक का टाइम नहीं है। आप ये मान के चलो तीन दस तक आपको स्क्वायर ऑफ करना है, क्योंकि अगर आपने स्क्वायर ऑफ नहीं किया तीन सवा तीन बजे तक तो आपका जो ब्रोकर होगा, जैसे Upstox पे आपका अकाउंट है या एंजल पे आपका अकाउंट है, फाइव पैसा पे आपका अकाउंट है, तो वो आपके बिहाफ पे स्क्वायर ऑफ कर देगा। तो आपके बिहाफ पे स्क्वायर ऑफ करेगा तो यहाँ पे आपके चार्जेस लगेंगे, तो which I do not want. तो intraday के लिए आपके पास एक दिन का टाइम है, इसलिए इसे intraday बोलते हैं।
अब फ्यूचर्स में चीज़ थोड़ी सी चेंज हो जाती है, आपको टाइम मिलता है थोड़ा सा ज़्यादा, एक दिन से ज़्यादा मार्जिन यहाँ पर भी मिलते हैं। अब आपको फ्यूचर्स में क्या फ़ायदा है, let me show you that also. तो मैं आपको एक एक करके सारी चीज़ें समझा रहा हूँ एक ही वीडियो में, बिकॉज आई वांट कि आप यहाँ पर सीखो। सो, जब हम अपने डीमैट अकाउंट में गए थे, हमने क्या किया था, हमने सर्च किया था रिलायंस को। हम यहाँ पर रिलायंस को अगेन सर्च कर लेते हैं, हम फ्यूचर्स में भी सर्च कर सकते थे। अब आप यहाँ पर क्या देखोगे, रिलायंस के आगे एफ यू टी लिखा है। जहाँ पे एफ यू टी लिखा है इसका मतलब क्या है, ये फ्यूचर्स में आ गए हम। नीचे उसका ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर भी लिखा है, ऊपर तो नहीं लिखा था रिलायंस के नीचे, बट यहाँ पे ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर 2021 लिखा है, मतलब 28 तारीख को इसकी एक्सपायरी है। इसके नीचे 25 नवंबर का भी एक फ्यूचर का ऑप्शन है, 30 दिसंबर का भी फ्यूचर का ऑप्शन है। अलग-अलग आपके ऑप्शंस के अंदर अलग-अलग आपको प्राइस भी देखेंगे। जैसे यहाँ पे 28 अक्टूबर का जो डेट है उसके हिसाब से 2618 का प्राइस आ रहा है, 2625 का प्राइस आ रहा है नवंबर वाली एक्सपायरी का, और दिसंबर का प्राइस आ रहा है 2632। अब फ्यूचर्स को देख के भी लोग ट्रेड करते हैं कि आगे प्राइस कैसे जाएगा। एनीवेज उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, डिटेल में भी बहुत कुछ सीखना बाकी है। तो जब आप फ्यूचर्स में आ जाते हो, आप अगेन फ्यूचर्स में बाय सेल कर सकते हो। सो ये हो गया फ्यूचर trading. अब आ जाते हैं option trading के ऊपर, ये भी मैं आपको इमीडिएटली समझा देता हूँ। अब अभी एग्जाम्पल 2600 का रेट चल रहा है, पर आप कहते हो जी रेट जाएगा 2700। अब ऑप्शंस के अंदर आप ऑप्शन को खरीद भी सकते हो, ऑप्शन को बेच भी सकते हो, बट ज़्यादातर लोग ऑप्शंस को खरीदते हैं क्योंकि सस्ता पड़ता है। ऑप्शन सेलिंग के लिए आपको ज़्यादा पैसा चाहिए होता है, तो वो मैं आपको भी दिखाता हूँ किस तरीके से काम करता है। आप अगर out of the money option के लिए जाते हैं, एग्जाम्पल मैं यहाँ पे 2700 लिख देता हूँ। जैसे ही मैंने लाइन से आगे 2700 लिखा और मुझे लगता है 2700 से भी ज़्यादा जाएगा, तो यहाँ पे या प्राइस बढ़ेगा इनफैक्ट, तो मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि सीई लिखा है। सी का मतलब होता है कॉल, मैं कॉल कर रहा हूँ कि बढ़ेगा, और उसके नीचे लिखा है पुट। पुट का मतलब होता है कि मैं बेच रहा हूँ उसे, मैं चाहता हूँ कि यहाँ से प्राइस नीचे जाए। सो, अगर आप 2700 या आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो, मैं यहाँ पे 2600 लिख देता हूँ, तो ये अभी ऑलमोस्ट एट द money हो गया। तो अगर मैं यहाँ कहता हूँ 2600 से रेट बढ़ेगा, 2700 जाएगा, मैं यहाँ पे जैसी 2600 सीई पे क्लिक कर रहा हूँ, जब भी आप किसी भी ऑप्शन के प्राइस के आगे सी लिखा हुआ देखो, मतलब क्या है, अगर आप उसे बाय कर रहे हो, बाय कर रहे हो, buying and selling is a different thing, I hope थोड़ा कंफ्यूज नहीं हो रहे हो आप, बट मैं ट्राई कर रहा हूँ कि आपको समझ आए। तो अगर आप इसे बाय करते हो, आप देख रहे हो 79, 2600 का रेट था, यहाँ पे 79 क्यों आ रहा है, 79.50 क्यों आ रहा है ये रेट? नाउ यहाँ पे आपको समझना है कि आप पूरे पैसे नहीं दे रहे, आप ऑप्शन खरीद रहे हो उस शेयर का। अब option trading के ऊपर हमने पहले से ही बहुत डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, आई बटन पे लिंक है, उस वीडियो को जाके जरूर देखना अगर आप option trading को सीखना चाहते हो तो।
तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, आप यहाँ पे लॉट में बाय करते हो। अगेन फ्यूचर्स में भी आपको लॉट में बाय करना होता है, तो लॉट्स होते हैं अलग अलग शेयर्स के। सो यहाँ पे 250 का लॉट है एग्जाम्पल, तो 250 के हिसाब से आपको बाय करना पड़ेगा। आप यहाँ पे देख रहे हो कि 250 शेयर्स के लिए आपको जो इन्वेस्टमेंट लगेगी यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। ज़्यादातर लोग जब option trading करते हैं तो वो इंडेक्स के अंदर भी ट्रेड करते हैं। अब लोग कहते हैं सर निफ्टी कैसे खरीदें? आप निफ्टी नहीं खरीद सकते, आप निफ्टी के अंदर या तो उन शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो या म्यूचुअल फंड के थ्रू निफ्टी में इन्वेस्ट कर सकते हो अगर इन्वेस्टमेंट करनी है। बट अगर निफ्टी में ट्रेड करना है तो आप उसका ऑप्शन खरीदते हो। एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, अगर आप निफ्टी लिख देते हो एंड अब एग्जाम्पल अभी आपके सामने निफ्टी 17822 की है, मतलब सत्रह हज़ार आठ सौ रुपये के आसपास की है और आपको लगता है अब सत्रह नौ सौ जाएगी। तो अब आप क्या करोगे, डिपेंड आप आ, अब मैं जैसे बोल रहा हूँ in the money out the money, आपको आपको नहीं पता कि ये क्या होता है। अगेन मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाई हुई है, आई बटन पे लेंगे उसे जाके देखो तो समझ आएगा A T M, I T M, O T M क्या होता है। थोड़ा थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको। तो मैं यहाँ पे निफ्टी जैसे लिखता हूँ और मैं लिख देता हूँ सेवनटीन एट हंड्रेड, बट उसके आगे आपको लिख रहा, लिखा हुआ दिख रहा है सीई और पीई। अगर निफ्टी यहाँ से बढ़ेगा तो मैं सीई खरीदूंगा, बाय कर रहा हूँ मैं ऑप्शन, ऑप्शन सेलिंग की बात नहीं कर रहा, उसके ऊपर हम अलग से वीडियो बनाएंगे। अगर आप कमेंट में लिखेंगे कि आपको ऑप्शन सेलिंग पे वीडियो चाहिए so will make a video on that. तो यहाँ पे जब आप उसे बाय करते हो 93 का रेट है, अगर निफ्टी मूव किया तो यहाँ पे इसका ऑप्शन भी मूव करेगा। तो ये अगर आप खरीदते हो तो आपका एक घंटे एक मिनट के अंदर भी आपका प्रॉफिट हो सकता है। एक मिनट के अंदर अगर निफ्टी ने मूवमेंट दिखा दी तो यहाँ पे ऑप्शन का रेट कहीं से कहीं जा सकता है। तो लोग option trading में सबसे ज़्यादा इन्वॉल्व है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो 150 की क्वांटिटी के लिए मुझे यहाँ पे 13,950 देने हैं। अब 13,950 देने 93 के हिसाब से। अगर मैंने 93 पे खरीदा और रेट चला गया सौ रुपये हो गया, ऑप्शंस का रेट आपको मैं बता रहा हूँ सेकंड्स के अंदर फ्लक्चुएट करता है। तो अगर ये सौ रुपये हो गया तो जो मेरा 13,950 है वो पंद्रह हज़ार रुपये हो जाएगा। एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट स्ट्रेट अवे आ सकता है, एक मिनट में भी आ सकता है। तो एक एक मिनट में जब आप पैसा कमा सकते हो तो इसलिए लोग option trading करते हैं, लॉस भी हो सकता है। तो अगर आपके हिसाब से मार्केट मूव नहीं करी तो लॉस भी हो सकता है, ऑप्शन का प्राइस गिर भी सकता है। So this is known as option trading. अगर आप यहाँ पे रिव्यू करके बाय कर लेते हो, इट इज आपने ऑप्शन को खरीद लिया, आप ऑप्शंस को बेच भी सकते हो। So that is an also an option, ये भी ऑप्शन है कि आप बेच भी सकते हो, तो उसे ऑप्शन सेलिंग कहते हैं। We can make a video on that, उसके लिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा आपको, तो उसके लिए एक अलग से वीडियो बनेगी। इनफैक्ट आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे जब मैं सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको करेंसी एंड कमोडिटीज भी दिख रहा होगा। अब करेंसी एंड commodity trading क्या है, मान लीजिए आप गोल्ड के अंदर ट्रेड करना चाहते हैं। अब गोल्ड इसका भी फ्यूचर्स होते हैं। अब गोल्ड के अंदर भी आप एक तरीके से जब ट्रेड कर रहे हैं तो ये क्या है, अब गोल्ड एक मेटल है, सिल्वर के अंदर भी आप ट्रेड कर सकते हैं, ये सब कमोडिटीज़ के अंदर आ जाता है। तो commodity trading बिल्कुल अलग है। इनफैक्ट इसके अलावा आप करेंसीज के अंदर भी ट्रेड कर सकते हैं। सो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं आपके पास trading के लिए। जैसे मैंने यहाँ पे यूरो I N R लिख दिया, सो इसके फ्यूचर्स के अंदर आप ट्रेड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसके ऊपर हम वीडियो बनाएं, क्योंकि इसके लिए अलग से आपको टाइम देना पड़ेगा, टाइम देखो आपको देना पड़ेगा।
तो commodity trading एंड आपकी currency trading, ये भी एक तरीके से सेगमेंट्स अलग हैं। तो अभी हम सिर्फ Stock Market की बात कर रहे थे, इसलिए मैंने स्टॉक्स के ऊपर ही अभी तक इस वीडियो को रखा है। बट स्टॉक्स के अलावा भी आप करेंसी के अंदर भी ट्रेड कर सकते हैं एंड आप कमोडिटीज़ के अंदर भी ट्रेड करते हैं। इसके लिए आप इंडिया के अंदर जैसे एमसीएक्स के ऊपर ट्रेड करते हैं, तो इसके ऊपर हम अलग से वीडियोस बना सकते हैं इफ़ यू वांट। तो उसके लिए आपको नीचे कमेंट करना पड़ेगा। अब आपको आज ये चीज़ क्लियर हो गई कि ठीक है जी, swing trading आपको समझ आ गया कि आपको इन्वेस्टमेंट से शुरू करते हैं। इन्वेस्टमेंट समझ आया कि लॉन्ग टर्म के लिए, swing trading समझ आया शॉर्ट टर्म के लिए। intraday जब आपको मार्जिन चाहिए एक ही दिन में खरीदना बेचना है, और दूसरी चीज़ कि आप intraday के अंदर बेच भी सकते हो बिना खरीदे भी। फ्यूचर्स के अंदर you can do the same, but आपको टाइम लिमिट ज़्यादा मिल जाती है। एंड ऑप्शंस के अंदर आपको समझ आ गई चीज़ कि भैया पूरे पैसे नहीं देने, बहुत कम पैसों के अंदर भी you can actually trade in options. अब ऑप्शंस के अंदर भी आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। option trading वाली वीडियो जरूर देखना, क्योंकि ऑप्शंस अपने एक्सपायरी के जैसे जैसे पास आते हैं वो उनका थीटा डे के होता है, इसका मतलब है कि उसके प्राइस कम हो जाते हैं। तो you will have to give time to understand this, but I hope आपको काफ़ी कुछ समझ आ रहा है। अब एक फाइनल चीज़, ठीक है जी, हम ट्रेड करेंगे, हम इन्वेस्ट करेंगे, बट हमें एनालिसिस क्या करनी है, किस बेसिस पे हम ये प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि आने वाले टाइम में जो प्राइस है स्टॉक का बढ़ेगा, गिरेगा, इंडेक्स ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, हम कैसे पता लगा रहे हैं? गुड क्वेश्चन, अगर आपके अंदर एक क्वेश्चन है तो। तो भैया दो तरह की एनालिसिस है, एक है फंडामेंटल एनालिसिस और दूसरी है टेक्निकल एनालिसिस। सो अब अगर आप फंडामेंटल एंड टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं, मैंने अगेन वीडियो बनाई हुई है। सो फंडामेंटल एनालिसिस की वीडियो आपको आई बटन पे दिख जाएगी, एंड टेक्निकल एनालिसिस भी अगर आपको सीखना है, अगेन मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगा, आप टेक्निकल एनालिसिस भी सीख सकते हो। क्योंकि अब ये थोड़ा सा टाइम लेंगे, एक ही वीडियो में मैंने बोला कि कंप्लीट एजुकेशन देनी है, तो थोड़ा सा मुझे आपको रीडायरेक्ट करना पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें हमने आपके लिए प्लेलिस्ट बनाई हुई है टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर। अब फंडामेंटल एनालिसिस के लिए कंपनी की बैलेंस शीट कैसे रीड करनी होती है, पीई रेशियो क्या होता है, कंपनी के ऊपर लाइबिलिटीज़ क्या है, एसेट्स क्या हैं, कैसे पता लगेगा, कंप्लीट मैंने आपको पहले से ही वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि किस तरीके से आप फंडामेंटल एनालिसिस कर रहे हैं। इसके अलावा जब हम टेक्निकल्स की बात कर रहे हैं तो आपको इंडिकेटर्स का यूज़ करना, प्राइस एक्शन को कैसे यूज़ करते हैं, आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे देखना होता है, उसके हिसाब से कैसे ट्रेड करना होता है। So there is a lot to learn, उसके लिए टाइम आपको देना है। अगर आपको मुझसे नॉलेज चाहिए तो मुझे भी आपसे एक चीज़ चाहिए। देखो, मैं नहीं चाहता अगर आप आज नए हो Stock Market में तो आपका किसी भी तरीके से नुकसान हो, आपका नुकसान ना हो या कम से कम हो और आपके प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो। This is my main intention. तो मैं आपको एक सजेशन दूँ, सजेशन मैं आपको ये दूंगा कि भैया बिना सीखे आप ना ही इन्वेस्ट करो ना ही ट्रेड करो।
अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, फंडामेंटल एनालिसिस आपको नहीं आती, आप अभी इन्वेस्ट मत करो। हो सकता है आपका नुकसान हो जाए, हो सकता है आपका प्रॉफिट हो जाए, बट अगर आपके श्योर शॉर्ट profits चाहिए लॉन्ग टर्म में तो फंडामेंटल एनालिसिस आपको आनी चाहिए। और अगर आप ट्रेड कर रहे हो, आपको टेक्निकल एनालिसिस नहीं आती तो आप लॉस कर दोगे। तो थोड़ा सा टाइम लगाओ, ये मेरी गुजारिश है आपसे कि आप ऐसा करें। और उसके लिए हमने आपके लिए प्लेलिस्ट बनाई हुई है। अगेन इस वीडियो जब खत्म होगी तो आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिख जाएगा, आप प्लेलिस्ट देखो, टाइम लगाओ। तो अगर आप टाइम देंगे सीखने के लिए, नीचे कमेंट जरूर करना, सर विल इन्वेस्ट टाइम, क्योंकि मुझे आपके ना पैसे नहीं लगवाने, मेरे को कोई फायदा नहीं आप पैसे लगा रहे हो, आप लगा रहे हो आपका प्रॉफिट, आप, आप गवा रहे हो आपका लॉस। मेरा फायदा तब है कि आप सीख के आप अपनी बैंक स्टेटमेंट में ना एंट्री लेकर आओ कि भैया प्रॉफिट आया है, गया नहीं है, और उसके लिए टाइम देना पड़ेगा। सो मैं चाहता हूं आप टाइम इन्वेस्ट कर दो। अगर आप टाइम इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हो, please do comment that we will invest time sir. हम टाइम देंगे एंड फिर हम ट्रेड करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे और फिर profits कमाएंगे। This is what I want. I hope इस वीडियो ने आपको वैल्यू दी होगी। अब अगर आप Stock Market में अगेन नए हैं, आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। डीमैट अकाउंट की जरूरत होती है, चाहे आपको इन्वेस्ट करना है चाहे ट्रेड करना है। तो डीमैट अकाउंट्स के लिंक्स डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। जो भी लीडिंग ब्रोकर्स हैं सबके मैं लिंक दे दूंगा, जिस मर्जी पे जाके अकाउंट खुलवा लो, जिस पे आपको प्रॉफिट लगता है, फायदा उससे आपका ही होगा। और दूसरी चीज, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को हम इंपैक्ट करें, उन तक राइट नॉलेज पहुंचे। So I hope I served you in some ways and I will see in the next video. Facebook पे वीडियो देख रहे हो फॉलो करो, यूट्यूब पे देख रहे हो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन पे क्लिक करो। So will see you in the next video. Demat account opening का link description and comment box में है। So see you in the next video. Till the time, like this video and go self made.